Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ कि ब्रेस्ट फीड कराते टाइम nipple क्यों कट जाता है, बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है। फिर दोबारा से जब बच्चे को फीड कराना होता है तो ऐसे में वो प्रोसेस बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाता है और उस टाइम में बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो nipple क्यों कट जाता है, इसकी कई वजह हो सकती है। सबसे पहली बात तो अगर आप पहली बार माँ बनी है तो ऐसे लोगों के साथ ज़्यादा होता है ऐसा, क्योंकि उनको सही से इतना कुछ पता नहीं होता है। तो उसमें ऐसा होता है कि जब बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराया जाता है तो बच्चा सही से आपके nipple को पकड़ता नहीं है, यानी कि अगर nipple के सिर्फ आगे का एरिया बच्चे ने पकड़ा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपके ब्रेस्ट का वो, वो nipple का जो एरिया है वो कट हो जाए। क्योंकि जब बच्चा ब्रेस्ट फीड करने जा रहा है तो आपको ये ध्यान रखना है कि वो आपके nipple का पूरा एरिया अच्छे से मुंह के अंदर होना चाहिए। जब इस तरह से आप बच्चे को फीड कराएंगी तो आपका nipple कटने के चांसेस बहुत ही कम रहेंगे। और इस तरह से फीड करेगा अगर बच्चा तो उसके पेट में खाली हवा भी नहीं जाने पाएगी, इससे बच्चे को गैस भी नहीं बनेगी। तो सबसे पहले इस चीज़ पे आप ध्यान दीजिएगा कि आपका बच्चा किस तरह से फीड कर रहा है। और दूसरी बात, जब बच्चे थोड़ा बड़े हो जाते हैं, कभी-कभी बच्चों के टीथ निकलने लगते हैं जब, तो उस टाइम में बच्चों के मसूड़ों में बहुत ज़्यादा टीसन होती है, तो उसकी वजह से वो हर चीज़ को मुंह में रखते हैं और दबाने की कोशिश करते हैं। तो कई बार उस टाइम में भी ब्रेस्ट जो nipple होते हैं वो कट जाते हैं, उसमें कट्स लग जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा पेनफुल हो जाता है ये चीज़। तो ये कई वजह हो सकती है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो गया है कि अब nipple kat गए हैं, आपको ब्रेस्ट फीड कराने में बहुत ही पेन हो रही है, तो उसके लिए आप दो, दो से तीन छोटे-छोटे मैं चीज़ें बता रही हूँ, उसको आप करेंगे तो जो आपके nipple कट गए हैं वो बिल्कुल भी आसानी से सही हो जाएंगे। उसमें सबसे पहले आपको ये करना है कि आपको अपने ब्रेस्ट को हरदम साफ़ रखना है। यानी कि ऐसा होता है कि जब बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि ब्रेस्ट फीड कराने के बाद हम उसको क्लीन नहीं करते हैं, तो फिर बच्चे ने पिया, बच्चे का जो मुंह का सलाइवा है वो भी वहीं पे लगा रह गया, आपने थोड़ा बहुत मिल्क इधर उधर लगा वो भी वहीं पे लग के सूख गया, आपने उसको साफ़ नहीं किया, तो कई बार उस वजह से इन्फेक्शन भी हो जाता है। और उस वजह से जब कहीं कट लगता है तो वो बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है वो। तो इसलिए आपको अपने nipple को जल्दी जल्दी क्लीन करते रहना है। और कई बार ये इन्फेक्शन इस वजह से हो जाता है कि अगर आपको ब्रेस्ट मिल्क बहुत ज़्यादा बन रहा है तो जैसे आपने बेबी को पिला दिया उसके बाद भी बहुत ज़्यादा फ्लो है, बहुत ज़्यादा ब्रेस्ट मिल्क निकल रहा है, तो उस वजह से भी वो बहुत ज़्यादा गीलापन रहने की वजह से भी कई बार इन्फेक्शन हो जाता है और आपका nipple kat जाता है।
तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि आप उसकी सफाई अच्छे से करती रहें। और उसके बाद आपको सबसे पहले ये करना है कि आपका, आपको पहले ये कंफर्म करना है कि आपका जो ब्रेस्ट है, nipple वाला एरिया है, वो एकदम क्लीन है। उसके बाद आपको अपने ब्रेस्ट को हल्के से प्रेस करना है जिससे थोड़ा सा मिल्क बाहर आ सके और उसको आपको अपने nipple वाले एरिया पे थोड़ा सा फैला लेना है और उसको आपको पाँच से दस मिनट तक ऐसे ही लगा रहने देना है। उसके बाद दस मिनट के बाद आपको हल्के गुनगुने पानी में और उसमें थोड़ा सा नमक डाल लेना है और उसको ऐसे बर्तन में आप रखिए जिसमें आपका nipple आसानी से उसमें डूब सके। आपको इस तरह से इस प्रोसेस को करना है कि उस हल्के गुनगुने पानी में, नमक के पानी में आपको अपने ब्रेस्ट को पाँच से दस मिनट तक उसमें डिप करके रखना है अपने nipple एरिया को। और पाँच से दस मिनट के बाद आपको निकाल के उसको साफ़ कर लेना है और उसके बाद आप मतलब सादे पानी से आपको धुल लेना है। उसके बाद आपको ऑलिव ऑयल से मसाज करनी है। ये तीनों प्रोसेस आपको इसी तरह लगातार करने हैं। पहले ब्रेस्ट मिल्क लगा के छोड़ना है, फिर उसके बाद आपको नमक वाले पानी से उसकी धुलाई सिकाई करनी है, फिर उसके बाद सादा पानी से धुल के फिर उसके बाद आपको ऑलिव ऑयल से धीरे धीरे आपको अपने nipple वाले एरिया की मसाज करनी है। और मसाज करने के बाद आपको उसको 10 से 15 मिनट तक इसी तरह छोड़ देना है। उसके बाद आप उसको साफ़ कर दीजिए और जब मतलब जब आप अगर लगा रहना है तो लगा रहने दीजिए, जब आपको बच्चे को फीड कराना हो तो उस टाइम में आप उसको साफ़ कर दीजिए, फिर बच्चे को फीड कराइए। अब कई बार लगातार इस तरह से करेंगी तो दो से तीन दिन के अंदर आपके जो nipple kat jaye हैं, बहुत ज़्यादा पेन हो रही है बच्चे को फीड कराने में, ये सभी परेशानी आपकी दूर हो जाएगी और आप आसानी से बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा पाएंगी। I hope कि ये वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी होगी। छोटी वीडियो है लेकिन इन्फॉर्मेटिव है ये वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें।